rajasmand जिले में टोल कंपनी इंडिया इन्फाट्रेक के खिलाफ कर्मचारियों ने ही मोर्चा खोल दिया है। कई कर्मचारियों को अचानक नौकरी से निकालने और कर्मचारियों को दो तीन महीने की सैलरी नहीं देने के विरोध में आज कर्मचारियों ने ही जिले कलेक्ट्रेट पर धरना दिया और सड़क परिवहन मंत्री सहित संबंधित national highway authority of India के अधिकारियों के नाम कलेक्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा।
udaipur गोमती फोर लाइन पर बने नेगड़िया और माड़ावाड़ा टोल पर काम करने वाले कर्मचारियों ने टोल प्रबंधक पर मनमानी करने, धमकाने, समय पर सैलरी नहीं देने और बिना किसी कारण अचानक नौकरी से निकालने का आरोप लगाया है। इससे पीड़ित करीब 38 टोल कर्मचारी आज जिला कलेक्टर पहुँचे और कलेक्टर को ज्ञापन सौंपकर न्याय की गुहार लगाई। कई कर्मचारी सालों से दोनों ही टोल पर अपनी सेवा दे रहे थे, लेकिन समय पर सैलरी नहीं मिलने से उनका घर का गुजारा नहीं चल पा रहा था। ऐसे में वह परेशान है। वही टोल प्रबंधक द्वारा कई कर्मचारियों को बिना किसी कारण नौकरी से निकाल दिया गया, जिससे भी वह परेशान है। उनका कहना है कि जब नौकरी पर रखा गया, उन्हें बताया गया था कि सैलरी स्लिप सहित अन्य सुविधा उन्हें मुहैया कराई जाएगी, लेकिन ना तो उन्हें समय पर सैलरी दी जा रही है, ना ही कोई सैलरी संबंधित दस्तावेज दिया जा रहा है। udaipur कुंदन कंपनी उनकी खिलाफत करने वाले कर्मचारियों को अचानक नौकरी से निकाल रही है। ऐसे में वह अवसाद में है।
जब से हम लगे हैं, ये पाँच सात साल से जो कर्मचारी काम कर रहे हैं, मैं भी दो साल मेरे को भी हो गए लगे। जब से मिले तब से इनको ना तो कोई ज्वाइनिंग लेटर है, ना ऑफर लेटर है, और तो इनके जो सैलरी आती है वो भी तीन चार महीनों में आती है कभी कभी। इस तरह से जब भी कोई हम कर्मचारी किसी से कोई पीडी वीडी वगैरह कोई आते हैं, अधिकारी लोग आते हैं, हम बात करते हैं, वो पूछते हैं सैलरी आ रही कि नहीं, नहीं बताते हैं कि नहीं आई, तो कर्मचारी को धमकी दे के बाहर निकाल देते हैं कि निकाल दिया जाएगा, आप किस इस तरह के कैसे बात कर रहे हो।
आपको नौकरी से निकाल दिया जाएगा।
यूँ अधिकारी लोग मैनेजमेंट में तो बैठे हैं वो। और अभी एक जिस कंपनी को कोई नॉलेज ही नहीं है ठेकेदार के बारे में, उसको कोई वेंडर को इन्होंने प्रमोट किया है, वो ठेका ले रखा उन्होंने, जिसको कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, कमीशन के चक्कर में।
करीबन आठ साल से मैं नौकरी कर रहा हूँ यहाँ पे मांडावा टोल में। मांडावा टोल में आठ साल से नौकरी कर रहा हूँ और मेरे को खाली कॉल पे कह दिया कि नौकरी नहीं आना है आपको, तो सर उसकी कोई वजह नहीं, कोई कारण नहीं। और ये बोलते हैं काम नहीं किया तो परफॉर्मेंस नहीं है, तो परफॉर्मेंस इतने साल से आठ साल से काम करे तो एकदम आदमी को निकाला जाता है, उस कोई कारण होता है उसका निकालने का कि उसको भाई कारण बताते हैं भाई नौकरी ये काम से आपने काम नहीं किया अच्छा इसलिए आपको नौकरी से निकाल रहे हैं।